में राम राज्य की प्रतिष्ठा हो, हिंदू राष्ट्र की प्रतिष्ठा का गौरव हम देख पाएँ, इसी पर लोग अभी विवाद किए हुए हैं। यहाँ पतंजलि में जो यह शताधिक संन्यासी बनाने का जो अनुष्ठान है और इन विद्वान तपस्वी सन्यासियों के साथ 500 से अधिक ब्रह्मचारी यहाँ पर ब्रह्मचर्य की दीक्षा लेकर के अपने सनातन धर्म को विश्व धर्म के रूप में, युग धर्म के रूप में प्रतिष्ठापित करने के लिए यहाँ से दीक्षित हो रहे हैं। यह एक बहुत बड़ी ऐतिहासिक घटना है। एक सनातन धर्म का सन्यासी क्या कर सकता है? वो आपने पिछले दिनों पतंजलि योगपीठ के द्वारा योग, आयुर्वेद, स्वदेशी और सनातन की प्रतिष्ठा का कार्य देखा है। अब जब सैकड़ों पतंजलि के सन्यासी इस योग धर्म, वेद धर्म, ऋषि धर्म और संन्यास धर्म का गौरव अपने हृदय में धारण करके जब निकलेंगे, तब इस देश ही नहीं, पूरी दुनिया में सनातन धर्म की, ऋषि धर्म की जय जयकार होगी और फिर से पूरी दुनिया इस सनातन धर्म, वेद धर्म, ऋषि धर्म और योग धर्म की शरण में आएगी और उसी से पूरी दुनिया के स्वास्थ्य, सुख, समृद्धि और शांति के उनके जीवन में सब प्रकार के सौभाग्य के द्वार खुलेंगे। वो कार्य पतंजलि में यहाँ हो रहा है और प्रतिपदा से यह दीक्षारंभ हुआ है। रामनवमी को दीक्षा इनकी होगी पूरी, अगले दिन तक आशीर्वाद का क्रम रहेगा। इसमें योगी आदित्यनाथ जी से लेकर के, आदरणीय श्री अमित शाह जी से लेकर के और हमारे सरसंघ चालक श्रद्धेय मोहन भागवत जी दीक्षा के दिन यहाँ उपस्थित रहेंगे। पूज्य गुरुशानंद जी, पूज्य अवधेशानंद जी महाराज जी, पूज्य गोविंद देव गिरी जी महाराज जी जैसे महान हमारे संत इस पूरे अनुष्ठान में सब साधु संत महात्माओं को अपना आशीर्वाद देने आ रहे हैं। ये बहुत गौरव का क्षण है पतंजलि के लिए। किसी के कुलवंश में एक योग्य उत्तराधिकारी होता है तो वह कुलवंश धन्य होता है। आज पतंजलि अपने ऋषियों के वंशधरों को तैयार करते हुए इस रूप में गौरवान्वित अनुभव कर रहा है कि यहाँ सैकड़ों ऋषियों के वंशधर प्रतिनिधि उनके सच्चे उत्तराधिकारी तैयार हो रहे हैं, जो आगे चल करके इस सनातन धर्म की पताका, सनातन धर्म का झंडा पूरी दुनिया में गाड़ेंगे।
गुरु जी इसके लिए एक पूरा आपने नगर बसाया है, ये क्या है, किस तरह की सुविधाएँ हैं?
ये पूरा ऋषि ग्राम इसके लिए बसाया गया है कि यहाँ पर जो हमारे व्याकरण, दर्शन, उपनिषद, वेद शास्त्रों की शिक्षा दीक्षा पा करके जो तैयार हुए हैं भाई बहन, वो यहाँ नौ दिनों तक उपवास और उपासना करते हुए जो ब्रह्मचर्य के संन्यास के जो व्रत दीक्षाएँ हैं उनका विधिवत पालन करते हुए यहाँ नौ दिनों तक चार वेदों का, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, चारों वेदों का अनुष्ठान इस यज्ञशाला में करते हुए जिनको पूरे वेद कंठस्थ हैं, ऐसे जो विद्वान विप्रगण हैं उनके द्वारा चार वेदों का पाठ होगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस ऋषिग्राम में कोई जाति का, कोई वर्ग का, समुदाय का, प्रांत का आग्रह नहीं है। जो लोग भारतीय संस्कृति पर दोष मढ़ते थे कि स्त्री और शूद्रों को वेद पढ़ने का और संन्यास का अधिकार नहीं है, तो पतंजलि में आकर के देख ले सच्चा सनातन धर्म और सच्चा संन्यास धर्म कैसा होता है, जिसमें स्त्रियां भी संन्यास की दीक्षा ले रही हैं और वेद पढ़ करके उस दीक्षा को ले रही है। तो स्त्रियों स्त्रियों से लेकर के जिनको शूद्र कुल कहा जाता है, ऐसे शोषित, वंचित, पिछड़े, दलित, शोषित, वंचित, वाल्मीकि, आदिवासी सब समाज के लोग, उन्होंने अपने आप को इस तप में ढाला है। पाँच पाँच दस दस वर्षों ने से उन्होंने वेद वेद दीक्षा ली है और उसके बाद वो संन्यास दीक्षा में दीक्षित हो रहे हैं।
गुरु जी कितनी स्त्रियां हैं जो संन्यास लेने जा रही हैं?
इस समय लगभग चालीस तो बेटियां हैं, लगभग साठ भाई हैं जो संन्यास की दीक्षा ले रहे हैं और वो अत्यंत प्रबुद्ध है। इसके अलावा लगभग 500 भाई बहन ब्रह्मचर्य की दीक्षा ले रहे हैं, जिसमें सवर्ण जातियां हैं, पिछड़ी जातियां हैं और किसी प्रकार का कोई जाति का, प्रांत का भेदभाव पतंजलि में नहीं है और यही मूल हमारी सनातन संस्कृति है।
ये सारे लोग यहीं पर रहेंगे ऋषि ग्राम में ही जब तक दीक्षा पूरी नहीं हो जाएगी।
ये दीक्षा के समय सब यही ऋषिग्राम में रहेंगे, अपने अपनी तपस्या करेंगे और चार वेदों का यजन होगा, अपना भजन करेंगे, अपनी उपासना करेंगे और उसके बाद दीक्षा होने के बाद जिनका कुछ अभी अध्ययन शेष है वो अपना अध्ययन पूरा करेंगे और उसके बाद पूरे देश में और पूरे भूमंडल में छा जाएंगे।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24.